So well hello investors, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं rattanindia power limited के बारे में और साथ ही कवर करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स। तो स्टॉक की करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक में thirteen rupees point forty five पैसे पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज स्टॉक में अराउंड हमें एक टू परसेंट की अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। जहाँ रिसेंटली पिछले कुछ समय से देखा जाए तो स्टॉक में जो गिरावट का जो सिलसिला है वो हमें कंटिन्यूसली देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है। जब पिछले पाँच दिनों की बात करें तो पिछले पाँच दिनों में स्टॉक ने अराउंड थ्री परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए और वही बात करें पिछले एक महीने की तो पिछले एक महीने में स्टॉक ने अराउंड फोर परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स दिए। और वही बात करें पिछले छः महीने की तो पिछले छः महीने में स्टॉक ने अराउंड माइनस थर्टी थ्री परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स दिए। तो पिछले छः महीने से देखा जाए तो स्टॉक में हमें कोई भी बड़ी तेज़ी यहाँ पे देखने को मिलती हुई नजर नहीं आ रही। जहाँ एक तरफ देखा जाए तो स्टॉक का जो 52 वीक हाई भी था जो कि अराउंड हमें ट्वेंटी वन रुपीज़ के नियर बाय देखने को मिल रहा था। जहाँ रिसेंटली स्टॉक में हमें एक बड़ी रैली देखने को मिली थी जहाँ पे ये स्टॉक कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगा के अराउंड ट्वेंटी वन रुपीज़ गया था, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर्स ने इस स्टॉक में अपनी होल्डिंग ऊपर के लेवल से बनाई है और फिलहाल स्टॉक ऑलरेडी अपने 52 वीक हाई से अराउंड thirty five to forty percent हमें डाउन देखने को मिल रहा है, जिसके चलते जिन्होंने भी ऊपर के लेवल से स्टॉक में अपनी होल्डिंग बनाई होगी फिलहाल तो उन्हें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लॉस का भी सामना करना पड़ रहा होगा। लेकिन फिलहाल हाल ही के कुछ दिनों से देखा जाए तो रतन इंडिया पावर में अब जो पॉजिटिव न्यूज़ का जो सिलसिला है वो यहाँ पे कंटिन्यूसली देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा चांसेस है आने वाले कुछ दिनों के अंदर स्टॉक में आपको एक बड़ी रैली देखने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, जहाँ से ये स्टॉक आपको ईजिली फिर से ट्वेंटी और मे बी ट्वेंटी फोर रुपीज़ के टारगेट्स बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आ सकता है शॉर्ट टर्म में। अब स्टॉक के रिगार्डिंग रिसेंटली कुछ अपडेट्स को यहाँ पे कवर करें तो पिछले कुछ समय से देखा जाए जो मार्केट एक्सपर्ट्स है वो तो हमें रतन इंडिया पावर लिमिटेड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं और कंटिन्यूसली हमें एक बाइंग रेटिंग भी यहाँ पे सजेस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। और फिलहाल इस रेटिंग के पीछे जो मेन रीज़न है वो है स्टॉक का डिलीवरी वॉल्यूम और कंपनी के जो क्वार्टर बाय क्वार्टर एक अच्छे नंबर पोस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। और जो दूसरा एक सबसे मेन रीज़न है यहाँ पे, जहाँ हाल के कुछ क्वार्टर्स के पहले आप नज़र डालोगे जो एफ आई से वो कंटिन्यूसली ओपन मार्केट से अपनी जो होल्डिंग है वो रतन इंडिया लिमिटेड में बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि एक तरह से देखा जाए स्टॉक के लिए सबसे बड़ा यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहा है। और जैसे कि आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर रतन इंडिया पावर लिमिटेड अपना क्वार्टर टू के रिजल्ट्स यहाँ पे अनाउंस करने वाले और जहाँ तक मुझे लगता है इस वाले क्वार्टर्स के रिजल्ट्स में कंपनी काफ़ी अच्छे नेट रेवेन्यू के साथ एक अच्छा प्रॉफिट भी यहाँ पे शो कर सकती है, क्योंकि रिसेंटली पिछले कुछ समय से देखा जाए तो एनर्जी सेक्टर हो या पावर सेक्टर हो, इन दोनों सेक्टर के स्टॉक्स में हमें एक अच्छी खासी रैली यहाँ पे देखने को मिल रही। चाहे एक तरफ देखा जाए इंडिया में जितने भी रेन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के स्टॉक्स हैं उन सभी में हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रही है, क्योंकि पिछले कुछ समय से देखा जाए तो इंडिया में जो पावर कंजप्शन है वो डे बाय डे काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जिसके चलते एनर्जी सेक्टर और पावर सेक्टर के जो स्टॉक्स है उनमें भी हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ और एक एक अच्छी खासी डिमांड इस सेक्टर की यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आ रही। तो ऐसे में देखा जाए रतन इंडिया लिमिटेड अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस और अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलते हुए नजर आ रहा है। और मे बी जहाँ तक मुझे लगता है आने वाले समय में रतन इंडिया पावर लिमिटेड आपको एक मल्टीबैगर रिटर्न्स देते हुए भी नजर आ सकता है। अब स्टॉक के डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो पिछले कुछ समय से देखा जाए तो रतन इंडिया पावर लिमिटेड का जो इंट्राडे वॉल्यूम हो या डिलीवरी वॉल्यूम हो, उन दोनों में हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पे काफ़ी लंबे समय से देखने को मिलती हुई नजर आ रही। जहाँ हम सेकेंड दिसंबर की बात करें तो सेकेंड दिसंबर को around thirty to forty large deals हमें देखने को मिले, जहाँ इंट्राडे वॉल्यूम में तो हमें काफ़ी लंबे समय से एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही थी, लेकिन पिछले दो या तीन दिनों से देखा जाए जो डिलीवरी वॉल्यूम है उसमें भी हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली, जहाँ two lakh quantities, four lakh quantities, five lakh quantities, three lakh quantities जैसी कई लार्ज डील्स यहाँ पे ऑलरेडी देखने को मिलते हुए नजर आ रही। और फिलहाल ये आर्टिकल मैं आपके साथ इसलिए शो कर रहा हूँ क्योंकि सेकेंड दिसंबर को तो हमें काफ़ी लार्ज डील्स देखने को मिले, लेकिन सेकेंड दिसंबर के पहले जितनी भी जो लार्ज डील्स थी वो सभी की सभी हमें फिफ्टीन अक्टूबर को देखने को मिले। तो मोटा मोटी अराउंड एक दो महीने के गैप के बाद एक अच्छा वॉल्यूम फिर से हमें रतन इंडिया पावर लिमिटेड में अब आते हुए नजर आ रहा है, जो कि एक तरह से देखा जाए तो स्टॉक के लिए एक काफ़ी पॉजिटिव अपडेट है। और अक्सर हमने देखा है जब भी किसी पेनी स्टॉक में जब भी कोई बड़ी रैली आने वाली होती है तो उसके पहले उसका जो डिलीवरी वॉल्यूम है उसमें हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलती है। और फिलहाल वो वॉल्यूम यहाँ पे और वो ग्रोथ हमें रतन इंडिया पावर लिमिटेड के इंट्राडे वॉल्यूम हो या डिलीवरी वॉल्यूम उन दोनों में देखने को मिलती हुई नजर आ रही। तो जहाँ तक मुझे लगता है आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर स्टॉक में आपको एक बड़ी रैली देखने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस दिख रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। रतन इंडिया पावर लिमिटेड में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.